Hello and welcome to Vardaan classes. मैं सौरभ वर्मा आपका vardaan classes में स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और आपने अब तक की सारी सीरीज़ देख ली होंगी। अब तक की सीरीज़ में सारी सीरीज़ नहीं, सारे सीरीज़ के वीडियोस देख लिए होंगे। अब तक मैंने इसमें पांच वीडियो ऐड किए हैं और ये छठा वीडियो है। पांच वीडियो में मैंने क्या-क्या बताया है, अगर उसका सार देखा जाए, हमने बताया पहले में नंबर क्लासिफिकेशन, दूसरे में एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न बताऊंगा। इसमें थोड़ी चर्चा की है कि ये ऑपरेशन बताने हैं। थोड़ा सा एडिशन के बारे में यहाँ पे आपको डिस्कस किया है और बताया है एडिशन कैसे करना है। यहाँ पे इंटीजर्स का एडिशन बताया, प्लस फ्रैक्शन का भी थोड़ा सा बताया था और यहाँ पे फ्रैक्शन की प्रैक्टिस करवाई थी, इतना किया था। और यहाँ सब्ट्रैक्शन का एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताया था जिसको आप मास्टर कर लेंगे तो आपका सब्ट्रैक्शन मतलब फिंगर टिप्स होगा आपकी। तो सब्ट्रैक्शन यानी घटाना, घटाने की सीरीज़ में ही मैंने एक दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ मैं, मतलब कैसे घटाना करना है। तो पहले वीडियो में मैंने बात की थी आपके कॉम्प्लीमेंट्री बहुत फास्ट होने चाहिए। क्या होने चाहिए? कॉम्प्लीमेंट्री बहुत फास्ट होने चाहिए, ठीक है। अब कॉम्प्लीमेंट्री फास्ट कैसे करें, सवाल यह है कि कॉम्प्लीमेंट्री फास्ट कैसे करें। तो मैं आपको कुछ तरीके बता रहा हूँ और फिर सवाल कराऊंगा तो थोड़ी कॉम्प्लीमेंट्री की आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। जैसे मैंने आपका कहा तिहत्तर, इसका कॉम्प्लीमेंट्री बताइए, तो आप क्या सोचें ना, आप अस्सी से सोचना शुरू करें, इधर बीस है और इधर कितना है, सात है, तो सत्ताईस, ठीक है। देखो ये सोचने में आपको लग सकता है कि टाइम ज़्यादा लगेगा, बट यकीन मानिए कि आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपके ऑटोमेटिक होंगे। जैसे मैंने कहा दस का कॉम्प्लीमेंट्री अगर मैं आपसे कहता हूँ एक साथ है तो दूसरा तीन बोलने में आपको बिल्कुल समय नहीं लगता हुआ है, क्योंकि आपने इस पर बहुत काम किया है और ये आपके काफ़ी ऑटोमेटिक हो रहे हैं। लेकिन आपको यहाँ पे हंड्रेड में भी ऑटोमेटिक करना है, ठीक है, कि आपके जो कॉम्प्लीमेंट्री है वो ऑटोमेटिक हो जाए। जैसे आप एक बोला जाए आप दूसरा तुरंत बोल पाए उसको कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है। तो तरीका आपको समझ आया? मैं ऐसे ही करता हूँ फिलहाल। सेवेंटी सिक्सटी थ्री है, मुझसे कोई पूछे इसका बता दो, तो मैं क्या करता हूँ कंसीडर, मैं सत्तर कंसीडर करता हूँ। मेरे दिमाग में तुरंत आ जाता है कि इधर तीस बचेगा, क्योंकि मेरा दस का कॉम्प्लीमेंट्री फास्ट है। आपका भी होगा आई थिंक, जैसे आपने सौ-, सात और दस के बीच तो होता तो तीन आया, थर्टी और सेवन इधर मिल गया तो थर्टी सेवन बहुत ही ऑटोमेटिक, बहुत ही तुरंत हो जाएगा। यही सोचना है कि उसको जस्ट आगे जाना है, तिरसठ से आगे सत्तर। पहले आप स्लो स्लो करो, ठीक है, धीरे धीरे आप, आप भी ऑटोमेटिक फास्ट हो जाओगे। सत्तर से सौ तक जाने में तीस चलना होगा और तिरसठ से सत्तर जाने में सात चलना होगा। ये एक प्रोसेस का एक सब प्रोसेस है, बट ये सब प्रोसेस इतना फास्ट होता है कि आपको ये ऑटोमेटिक लगता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, मैं यहाँ पे कुछ नंबर्स लिख रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैंने कहा सिक्सटी सेवन, फिफ्टी थ्री, सत्रह, नवासी, बयासी और सैंतालीस। आपको इन सबके कॉम्प्लीमेंट्री क्या करने हैं, लिखने हैं। मैटर करता है कि आप कितनी जल्दी लिख सकते हो। देखो मैं आपको लिख के दिखाता हूँ, ठीक है, और आप भी मेरे साथ करें। जैसे इसका हो गया थर्टी थ्री, इसका हो गया फोर्टी सेवन, इसका हो गया एट्टी थ्री, इसका हो गया इलेवन, इसका हो गया अट्ठारह, इसका हो गया फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो आप बहुत क्विक होने चाहिए, बहुत ही क्विक क्विक लिखना है। तो इसकी आप प्रैक्टिस करिए कॉम्प्लीमेंट्री की। अगर आप कॉम्प्लीमेंट्री की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका सब्ट्रैक्शन उतना फास्ट नहीं होगा जितना एक्सपेक्टेड है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूँ, फाइव सिक्सटी टू में से टू थर्टी एट घटाना है, तो आप टू थर्टी एट से कहाँ चलोगे, पाँच सौ तिरसठ की तरफ चलोगे। तो आप कहोगे दो, दो सौ अड़तीस से कहाँ तक चले जाएंगे। अगर टाइमलाइन बनाऊँ, ठीक है, या डिस्टेंस लाइन बनाऊँ, जैसे हमने कहा आपको दो सौ अड़तीस से कहाँ तक जाना है, चार सौ बावन तक जाना है। सवाल बदल गया है खैर, क्योंकि याद नहीं था नंबर। अब आपको यहाँ से कहाँ तक चलना होगा, तीन सौ तक। इसमें खैर वो वाला भी तरीका लग जाएगा कि दो सौ अड़तीस से तीन सौ अड़तीस तक चले जाओ, ठीक है। तीन सौ तक जाने में कितना चलना होगा, इसका अड़तीस का कॉम्प्लीमेंट्री कितना होने वाला है, आप कहोगे ये होगा सिक्सटी टू। तीन सौ से चार सौ बावन जाने में एक सौ बावन, अब इसको जोड़ देना होगा, कितना आ जाएगा, आप कहोगे टू वन फोर, कहाँ का टू वन फोर, ठीक है। अब इसी चीज़ को ऐसे समझा जा सकता है कि दो सौ अड़तीस से जाना कहाँ तक है, चार सौ बावन तक जाना है, तो हम कहाँ चले जाएं, हम चार सौ अड़तीस तक चले जाएं, जो कि ज़्यादा आसान होगा इस केस में। अब दो सौ अड़तीस से चार सौ बावन तक जाना है और चार सौ अड़तीस तक हम पहुंच चुके हैं, दो सौ डिस्टेंस चलकर। आने वाली कितनी डिस्टेंस चलनी है बोलो, ये चलनी पड़ेगी आपको चौदह, तो दो सौ चौदह इसका सही उत्तर हो जाएगा। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि इस वाले नंबर को आप अगर ट्रेडिशनल मेथड से करते, ट्रेडिशनल मेथड से करते तो आपको बहुत ज़्यादा समय लगता, ठीक है। कैसे ज़रा देखो, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे चार सौ बावन और क्या था, दो सौ अड़तीस, यहाँ कैरी का सीन आ जाता। आप कहते कैसे होगा, आपने कहा बारह में से आठ गया चार बचा, फिर एक यहाँ चार, चार में से तीन गया एक, चार में से दो गया एक। कैरी का जहाँ भी झमेला होगा वहाँ टाइम लगेगा, ठीक है। तो कैरी वाले तरीके नहीं अपनाएंगे। मैं देखो, अगर आप इसी तरीके को अपनाना चाहते हो, लाइन खींच कर ही करना चाहते हो, तो मैं आपको एक तरीका और बता देता हूँ, ठीक है। इसी के लिए वीडियो अब बनाया है मैंने, या इसी के लिए नेक्स्ट वीडियो में भी मैं सब्ट्रैक्शन पार्ट टू लेकर आया हूँ। आपको कॉम्प्लीमेंट्री अपने स्ट्रॉन्ग करने, इस बात का बहुत ही ध्यान दो। और जब तक आप कॉम्प्लीमेंट्री नहीं स्ट्रॉन्ग करोगे, होमवर्क नहीं करोगे तो हो नहीं पाएगा, ठीक है। जैसा रिजल्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वैसा हो नहीं पाएगा। आपको करना है डेली होमवर्क करना है डेली, ठीक है, प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि आगे वाल, आने वाले सवाल ज़्यादा कठिन होने वाले हैं। तो इस वजह से आप ऐसे टाल नहीं सकते हो कि ठीक है तो मेरे को आता है, ठीक है थोड़ा थोड़ा नहीं आता है तो कोई बात नहीं। जो थोड़ा थोड़ा नहीं आता है ये आगे वाला लेक्चर आपको समझने नहीं देगा, ठीक है, तो इसलिए प्रैक्टिस करिए। तो कैसे होगा ज़रा देखो, अगर मैं 384 अपॉन 297 घटाता हूँ, मैं आपको वही ट्रेडिशनल मेथड बता रहा हूँ, थोड़ा सा उसमें बदलाव करके, सोचने का थोड़ा तरीका बदलोगे तो समय बचेगा। जैसे आपने क्या कहा, एक कैरी लिया तो ये क्या हो गया चौदह, अब ये चौदह हो गया, ये सात हो गया। आप कहोगे चौदह में से सात गया तो बचा सात, फिर आपने कहा यहाँ बच गया अब सात, सात में से नौ नहीं जाएगा तो एक कैरी इधर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा सत्रह, सत्रह में से आपने नौ गया बचा आठ, यहाँ जीरो बच गया, कुछ नहीं बचा, सत्तासी बचा। तो मैं कहूँगा आप कैरी मत सोचो, आप कैरी क्यों सोच रहे हो, आप कैरी के बारे में मत सोचो। मैं आपको एक मैजिक दिखाता हूँ। आपको चार में से सात घटाना था, यहाँ पे आपने यहाँ से एक कैरी लिया, इसको चौदह बनाया और सात घटाया तो सात बचा, ऐसा हुआ। मैं कहता हूँ ऐसा मत करो, आप चार और सात के बीच डिफरेंस लो। डिफरेंस कितना है, डिफरेंस का साइन ऐसे बनता है ना, ऐसे, तो डिफरेंस मतलब अंतर होता है, साइन नहीं लिखेंगे, तीन है, तीन है ना, तीन का कॉम्प्लीमेंट्री जो होता है वो सात होता है, सात होता है। तो अगर घटाना सीधे डायरेक्शन में हो रहा है, लेट से ऐसे हो रहा है सात चार, तब तो तीन आएगा। लेकिन अगर उल्टा घटाना हो रहा है, आप चार से सात घटा रहे हो, यानी कि छोटे नंबर से बड़ा वाला घटा रहे हो, तो डिफरेंस का कॉम्प्लीमेंट्री होगा। डिफरेंस कितना है चार और सात का, तीन है, तो तीन का कॉम्प्लीमेंट्री है सात आने वाला है। इतनी बात समझ गए, इतनी बात समझानी थी, आगे आ जाओ। आठ सौ सत्तानबे नौ सौ अड़तीस, तीन सौ नवासी दो सौ तिरानवे, छः सौ छः सौ सैंतीस पाँच सौ नवासी, ठीक है। देखो कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, मैं समझाता हूँ। देखो इसमें क्या होता है, एक ऐसा केस बन सकता है कि यहाँ से आप एक कैरी उठाओ <clears throat> और क्या हो, ये सत्रह बन जाए और सत्रह में से आप आठ घटा दो, नौ बच जाए, तो अगले केस में जैसे आप नेक्स्ट में आओगे तो आपको फिर कैरी की आवश्यकता ना पड़े। ऐसा हो सकता है कि अब आठ बचा, आठ में से तीन घटाए, पाँच बचा, तो सिर्फ एक कैरी लेना पड़ा यहाँ पे, सॉरी इसको नौ हटाना पड़ेगा एक्चुअली, अदरवाइज माइनस में आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि आपको सिर्फ एक बार कैरी लेना पड़े, आपका आंसर आ जाए, सिर्फ एक बार, ओनली वन टाइम। ऐसा हो सकता है कि एक बार कैरी लेने के बाद, ये ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे कैरी ना लेना पड़े, कि नौ में से तीन गए छः बचा, अब आपको यहाँ में कैरी लेना पड़ रहा है, अट्ठारह में से नौ गया, फिर नौ बचा, क्योंकि आपने एक यहाँ से उठाया ऐसे करके कट गया, छियानबे आ गया। तो मैंने कहा ऐसा हो सकता है कि कैरी कहीं पे आए कहीं पे ना आए। यहाँ पे देखो इकाई के अंक में कैरी लेना पड़ा, यहाँ आप देख रहे हो दहाई के अंक में कैरी लेना पड़ा, ठीक है। ऐसा हो सकता है इकाई दहाई दोनों में लेना पड़े, जैसे सात में से नौ नहीं जा सकता, आप इसको एक कैरी लोगे यहाँ से तो सत्रह में से नौ घटाओगे, सत्रह में से नौ घटाओगे कितना होगा, आठ बचेगा। फिर यहाँ दो बचा था, आपको देखो दो बचा था, अब नहीं कटेगा तो एक इधर से लेना पड़ेगा, बारह हो गए, बारह में से आठ जाएगा चार बचेगा, पाँच हो गया था, एक कैरी ले ही जा चुके थे, जीरो बच गया। ऐसा सोच सकते हो आप। तो यहाँ पे दो केस बन सकते हैं, या तो कैरी आएगा हासिल या तो नहीं आएगा। एक लंबे से एक्सप्रेशन में ऐसा हो सकता है कि कहीं पे आए और कहीं पे ना आए। जैसे आपने यहाँ पे देखा सिर्फ एक में, एक में आया और काम बन गया, आपने देखा यहाँ पे आया काम बन गया, यहाँ पे आपने देखा दोनों में आया। ऐसा हो सकता है कि सिर्फ बीच वाले में आए। अगला एग्जाम्पल दिखाता हूँ, जैसे थ्री बीच वाले में तो आ चुका है एक में ना, और किसमें, सिंगल में है, डबल में है, सिंगल में है, और हाँ ठीक है यही केस बनेगा और क्या, ठीक है। ये तीनों केस आपने देख लिया, या तो इसमें आएगा या तो इसमें आएगा या तो दोनों में आएगा। इधर कैरी नहीं बचेगा क्योंकि नीचे वाले को छोटा होना पड़ेगा, ठीक है। तो तीनों केस आपने देख लिए। अब मैं आपको बताता हूँ जो मैं बताने जा रहा हूँ। देखो three digit by three digit का आप सीख लीजिए तो बाकी में भी अप्लाई कर पाएंगे। जैसे सेम एग्जाम्पल्स को मैं कॉपी करता हूँ, अरे दूसरे स्लाइड में नहीं जाता है क्या? कंट्रोल एक्स जाता है भाई, ये आ गया। ठीक है, देखो सेम नंबर मैंने लिख रखा है यहाँ पे। अब मैंने आपको बताया था कॉम्प्लीमेंट्री केस, वो तो ट्रेडिशनल मेथड था। कॉम्प्लीमेंट्री आपको दस के भी बहुत फास्ट होने चाहिए। जैसे दस का अगर एक सात है तो दूसरा तीन होगा, एक चार है तो दूसरा छः होगा, एक पाँच है तो दूसरा पाँच होगा, एक दो है तो आठ होगा, सात है तीन लिख ही चुके हैं, एक है तो नौ है, ठीक है। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री आपके बहुत फास्ट होने चाहिए, वेरी वेरी क्विक। अब जैसे सात आठ का डिफरेंस क्या है, आपने देखा सात में से आठ जा तो नहीं सकता, सात से आठ नहीं जाएगा, मतलब डिफरेंस लेना है। डिफरेंस कितना आया, एक आया, कॉम्प्लीमेंट्री लिखो। वाई? क्योंकि छोटे में से बड़ा घटा रहे हो ना, मामला उल्टा कर रहे हो, उल्टा करोगे तो डिफरेंस का कॉम्प्लीमेंट्री लेना पड़ेगा। सात और आठ का अंतर क्या है, एक है। ये मत सोचो माइनस एक है, डिफरेंस हमेशा पॉजिटिव में ही आता है, ठीक है, उसमें माइनस नहीं लगाते। और इसका कॉम्प्लीमेंट्री नो है, कॉम्प्लीमेंट्री लिखा। अब आपने एक बार कॉम्प्लीमेंट्री लिख दिया, अब जो भी आएगा, जो भी आएगा रिजल्टेंट, रिजल्टेंट अगला वाला एक कम आएगा, एक कम करना पड़ेगा। जैसे नौ में से तीन गया, कितना बचा, छह बचा, पांच लिखना पड़ेगा। आठ में से सात गए, एक लिखना पड़ेगा। रिजल्टेंट एक घटाना पड़ेगा। ये रिजल्टेंट ऐसा हो सकता है कि डायरेक्ट मिल जाए, जैसे नौ में से तीन घटाए छः मिल गया। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ भी कॉम्प्लीमेंट्री केस लगाना पड़ जाए। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा रिजल्टेंट में एक घटाना होगा, और कब तक घटाना होगा आप मेरे साथ बने रहें, भी आपको समझ आ जाएगी सारी बात। जैसे मैंने कहा छः सौ, ऐसे नहीं, छः सौ अड़तीस या छः सौ बत्तीस लिख दिया, और ये मैंने लिखा दो सौ नवासी लिखा, ठीक है, घटाना है। आपने देखा कि देखो दो में से नौ नहीं जाएगा, बट इसका आपको डिफरेंस सात दिखा तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री तीन दिखा। नौ से दो जाएगा तो सात बचेगा ना, सात का कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ लिखा है। सेम केस आप यहाँ कर सकते हो कि आठ में से तीन गया तो क्या बचा, आठ है तीन का डिफरेंस कितना है, पाँच है। पाँच का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, पाँच ही होता है। पाँच का कॉम्प्लीमेंट्री देखो ऑपरेशन इस पे होगा, इस पे नहीं होगा, क्योंकि मैंने क्या कहा था रिजल्टेंट पे होता है। रिजल्टेंट मतलब जो उत्तर आएगा। आपके हिसाब से यहाँ पाँच लिखा जाना चाहिए था, लेकिन अब पाँच लिखने लायक आप नहीं बचे हैं, आप चार लिखेंगे आप, ठीक है। वो पाँच पाँच इसक्यों कर गया ना, तो इसी वजह से थोड़ा कम समझ आ रहा होगा, लेकिन मैं थोड़ा नंबर बदल देता हूँ।
मैं थोड़ा नंबर बदल देता हूँ, मैं आठ हटा के यहाँ पे छः कर देता हूँ, ठीक है, अब सही रहेगा। तो दो और नौ का डिफरेंस सात है, यानी यहाँ पे तीन लिखा जाएगा, ठीक है। छः और तीन का डिफरेंस तीन है, इसका कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ सात लिखा जाना था था, लेकिन सात नहीं लिखा जाएगा। सात को क्या लिखा जाएगा? आप एक घटा दिया जाएगा, क्योंकि एक बार आप उल्टा प्रोसेस कर चुके हो। एक बार के उल्टा कॉम्प्लीमेंट्री का इफेक्ट ये पड़ता है कि रिजल्टेंट में एक घटाना पड़ता आने वाले। तो मैंने कहा ठीक है, आने वाले रिजल्टेंट में क्या करूँ, एक घटा लो। आपने घटाया, आपने कहा छः तीन का डिफरेंस तीन, इसका कॉम्प्लीमेंट्री सात यानी छः लिखा जाएगा। क्या इसमें भी घटाया जाएगा, ये सवाल है मेरा। तो जी हाँ, बिल्कुल घटाया जाएगा। छः में से दो का डिफरेंस चार है, तीन लिखा जाएगा। अब आपका सवाल ये हो सकता है कि कब तक घटाएंगे, कब तक एक रिड्यूस करेंगे। मैंने कहा जब तक एक डायरेक्ट एक्सप्रेशन ना आ जाए। डायरेक्ट या डायरेक्ट एक्सप्रेशन नहीं बोलेंगे इसको, क्या बोलेंगे, जब तक एक डायरेक्ट या पॉजिटिव सब्ट्रैक्शन ना आ जाए, ये ज़्यादा उचित वर्ड होगा। जब तक एक पॉजिटिव सब्ट्रैक्शन ना आ जाए। अब इसका मतलब क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ छः थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, है ना, जैसे मैंने कहा छः हज़ार दो सौ छत्तीस, तीन हज़ार आठ सौ नवासी, मैंने जानबूझ के सारे नंबर बड़े लिखे हैं। तो मैंने कहा देखो ऐसा हो सकता है कि छः नौ का डिफरेंस आपका तीन है और आप यहाँ सात लिखें, ऐसा हो सकता है कि तीन और आठ का डिफरेंस आपका पाँच आए और पाँच का कॉम्प्लीमेंट्री भी पाँच हो तो आप यहाँ चार लिखें। फिर दो और आठ का डिफरेंस छः और छः का कॉम्प्लीमेंट्री चार है, चार के बजाय तीन लिखें। मैं यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री लिख रहा हूँ, ठीक है, छः और तीन का कॉम्प्लीमेंट्री तीन, छः और नौ मतलब डिफरेंस, डिफरेंस लिख रहा हूँ, कॉम्प्लीमेंट्री नीचे, डिफरेंस तीन और आठ का पाँच और इसका छः, तो आप डिफरेंस का कॉम्प्लीमेंट्री देख पा रहे हो, डिफरेंस का कॉम्प्लीमेंट्री सात, डिफरेंस का कॉम्प्लीमेंट्री पाँच होना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि एक बार इन्वर्स लगाने के बाद तब तक एक एक घटता रहेगा जब तक कोई डायरेक्ट एक्सप्रेशन ना आ जाए। छः में से तीन गया, अब इसके आगे अगर कुछ होगा तब नहीं घटेगा। जैसे अब छः में से तीन घटाए, इस, इसमें तो घटेगा, छः में से तीन है तो डिफरेंस तीन, इसके लिए लिखेंगे दो। लेकिन अगर यहीं पर अगला एक्सप्रेशन ऐसे होता कि यहाँ नौ होता और यहाँ छः होता तो इसमें कोई चेंज ना आता, तो तीन ही लिखते। आपने देखा जहाँ तक इन्वर्स चलता है वहाँ तक कॉम्प्लीमेंट्री में एक घटाते रहते हैं, फिर नहीं घटाते हैं। ठीक है, मैं बहुत सारे एग्जाम्पल कराऊंगा आपको आज, और ये आपको कॉन्सेप्ट रट जाना चाहिए। जैसे हमने कहा छः सौ तिरानवे, पाँच सौ नवासी, ठीक है। आपने क्या किया, नौ और तीन का डिफरेंस कितना होता है, छः होता है, तो आपको क्या लिखना होगा, चार लिखना होगा, ठीक है। नौ और एक का डिफरेंस एक होता है ना, क्योंकि ये पॉजिटिव का मामला है, सीधे उतारना है, लेकिन एक घटा देंगे जीरो, ठीक है, समझ रहे हो, एक सीधे घटा देंगे। अब यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, यहाँ ना ही ना ही कॉम्प्लीमेंट्री का सीन है ना कुछ, क्योंकि एक बार पॉजिटिव वाला मामला हो चुका है। अब उसके बाद कहानी खत्म, कहानी खत्म, कहानी नए सिरे से शुरू, छः में से पाँच गए एक, ठीक है। एक बार इन्वर्स करने के बाद कहानी तब तक नहीं खत्म होती जब तक कोई एक डायरेक्ट डिवीजन ना हो, डायरेक्ट सब्ट्रैक्शन ना हो जाए, पॉजिटिव सब्ट्रैक्शन ना हो जाए, नौ में से आठ जाना, दस में से दो जाना, ऐसे करके सात में से तीन जाना, उल्टा नहीं जा रहा, सीधा जा रहा है, ठीक है। और सवाल करेंगे, जैसे हमने कहा थोड़ा बड़ा लिखते हैं, जैसे तीन हज़ार नौ सौ उनतालीस और फिर मैंने लिखा अट्ठावन, ठीक है, फिर लिखा नौ बानबे अट्ठासी उनहत्तर, ठीक है। इसमें थोड़ा सा वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा। देखो आठ और नौ का डिफरेंस कितना है, एक है, क्योंकि उल्टा है इसीलिए यहाँ पे इसका कॉम्प्लीमेंट्री लिखा जाएगा एक का। मैं एक यहाँ लिख देता हूँ, एक second, control Z, control Z. I think हमने गलत जगह पर लिख दिया है तो दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। मैंने कहा देखो आठ में से नौ गया, डिफरेंस कितना आया एक, हम सिर्फ डिफरेंस लिखेंगे तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री नौ। पाँच में से छः, उल्टा का ही मामला है अभी, डिफरेंस कितना एक, लिखेंगे कितना अब, पाँच में से छः गया, डिफरेंस एक, अब जीरो लिखेंगे। कुछ गलत किया क्या, एक मिनट रुको। आठ में से नौ गया, हाँ ठीक है, एक है तो नौ लिखा, पाँच में से, अच्छा हाँ हाँ गलती कर दिए, गलती ये कर दिए, पाँच में से छः गया, डिफरेंस आया एक, लिखना चाहिए था नौ लेकिन लिखेंगे आठ, समझ गए। इस पे ऑपरेशन नहीं करते हैं डिफरेंस पे, ये बात याद रखना, फाइनल रिजल्ट पे ऑपरेशन होता है। अब कहानी खत्म हुआ है, नौ में से आठ गया, यहाँ पे खत्म हो गई, ऐसा नहीं यहाँ पे। अब नौ में से आठ गया, आना क्या चाहिए था डिफरेंस एक, बट लिखेंगे जीरो। अब ये पॉजिटिव वाली कहानी हो चुकी, अब यहाँ पर कहानी खत्म, अब नए सिरे से कहानी शुरू। तीन में से आठ, डिफरेंस पाँच, तो पाँच लिखेंगे, पाँच लिखा, ठीक है। नौ में से दो गया, ये पॉजिटिव का मामला है, कहानी यहाँ पे ख़त्म होगी अब, ठीक है, कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। मैंने कहा नौ में से दो गया, एक्चुअली मैंने थोड़ा सा गलत लिखा है, इसको हम दस कर देते हैं तो बेहतर होगा, क्योंकि फिर नहीं तो निगेटिव आने लग जाएगा ना। अब क्या है, नौ में से दो गया तो क्या बचा सात, लेकिन लिखेंगे क्या छः, ठीक है, कहानी खत्म यहाँ पे, फिर नई कहानी शुरू। बात समझ में आ रही है? मैं फिर से इस बात को समझाता हूँ। जैसे सबसे पहले आप देखोगे डिफरेंस, डिफरेंस अगर उल्टा है, आठ से नौ घटा रहे हो, यानी कि एक डिफरेंस है, यानी कि उसका कॉम्प्लीमेंट्री नौ लिखेंगे। फिर मैंने देखा कि फिर भी उल्टे का ही मामला है, तो फिर मैंने डिफरेंस देखा एक, उसका कॉम्प्लीमेंट्री नौ होता है, आठ लिखा जाएगा। फिर मैंने देखा अब सीधे का मामला आ गया, यानी यहाँ पर कहानी खत्म होने वाली है एक कम करने के बाद। तो मैंने कहा नौ से आठ गया, कितना बचा एक। अब एक ही तो इसका रिजल्टेंट है ना, पॉजिटिव वाले में रिजल्टेंट सेम होता है, जो उल्टे होते हैं उनमें रिजल्टेंट कॉम्प्लीमेंट्री होता है। जैसे ये निगेटिव आता, आठ में से नौ भेज कर देखो निगेटिव आ जाएगा, पाँच में से छः जाकर देखो निगेटिव आ जाएगा। तो जो निगेटिव होते हैं उनका कॉम्प्लीमेंट्री आता है। और एक बार निगेटिव का कॉम्प्लीमेंट्री लिखने के बाद जितने बार आता है रिजल्टेंट, वो एक एक घटते जाता है, वो चाहे निगेटिव का चाहे पॉजिटिव का हो। मैं रिजल्टेंट की बात कर रहा हूँ जो कि इस लाइन में लिखा है, मैं डिफरेंस की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। रिजल्टेंट यहाँ पे नौ आना चाहिए तो आठ आया, रिजल्टेंट यहाँ वन आना चाहिए तो जीरो आया। बस जैसे पॉजिटिव का आ गया कहानी खत्म कर दो। फिर तीन का आठ का डिफरेंस पाँच, तो पाँच का भी कॉम्प्लीमेंट्री पाँच ही होता है, क्योंकि ये निगेटिव है तो निगेटिव जैसे आया वैसे ही क्या एक घटाने की कहानी शुरू हो जाएगी। कहाँ तक घटाएंगे, जब तक पॉजिटिव का मामला नहीं आ जाएगा। नौ और दो का डिफरेंस सात आना चाहिए था, सात आना चाहिए था, इसका डिफरेंस भी सात ही होगा और यहाँ सात लिखना पड़ेगा, लेकिन क्योंकि एक माइनस की कहानी हो चुकी है इसलिए छः लिखना पड़ेगा। दस में सुनो गया क्या। उम्मीद करता हूँ कि सबको समझ आ गया होगा, ठीक है। कुछ Subtraction लिख रहा हूँ, इसी तरीके से आप करके दिखाओ। तीन सौ नवासी बटे दो सौ अठहत्तर, दो सौ अठहत्तर, ठीक है। पाँच सौ बत्तीस बटे चार सौ नवासी, छः सौ बयालीस बटे तीन सौ अड़सठ, पाँच सौ नवासी बटे सात सौ निन्यानवे और छः सौ बारह बटे तीन सौ नवासी, आठ सौ छत्तीस बटे छः सौ सत्तानबे, ठीक है। मैं एक एक सवाल सॉल्व कराता हूँ, ठीक है।
जैसे नौ में से आठ गए एक बचा, पॉजिटिव का मामला था। आठ में से सात गए एक पॉजिटिव का मामला था, कोई दिक्कत नहीं, पॉजिटिव का था। दो और नौ का डिफरेंस कितना है, सात है। लिखना क्या चाहिए, तीन लिखा। तीन और आठ का डिफरेंस पाँच है, पाँच का कॉम्प्लीमेंट्री पाँच चार लिखेंगे, पाँच में चार गया एक बचा, ठीक है, जीरो बच जाएगा क्योंकि यहाँ पे आके कहानी खत्म होगी ना, ठीक है, कहानी पॉजिटिव पे आकर ख़त्म होती है। फिर मैंने कहा दो आठ का डिफरेंस, आपने कहा छः लिखा, चार जाएगा। फिर चार छः का डिफरेंस दो, दो का कॉम्प्लीमेंट्री आठ, ठीक है, जैसे आठ दो का डिफरेंस छः, तो छः के लिए चार लिखा, चार छः का डिफरेंस दो, तो दो के लिए आठ लिखना चाहिए था बट सात लिखा। फिर छः में से तीन, तीन लिखना चाहिए था बट दो लिखेंगे। अब यहाँ पे पॉजिटिव आ गया, यहीं पे कहानी खत्म हो गई, ठीक है। आगे होता तो नई कहानी शुरू होती। नौ से नौ गया जीरो, आठ से नौ गया एक, एक मतलब नौ, एक्चुअली ये निगेटिव आ जाएगा, ठीक है, निगेटिव आ जाएगा तो इसको क्या करते हैं, तीन कर देते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, आठ में से आठ में से नौ गया नहीं, यानी कि एक डिफरेंस आया और एक का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है, नौ, नौ लिख दिया, ये तीन है। पाँच में से दो गया तो बचना क्या चाहिए था, पाँच में से तीन जाने का दो बचना चाहिए था, पर दो नहीं बचेगा, एक बचेगा, एक कम हो गया। दो और नौ का डिफरेंस सात, आने क्या चाहिए था सात, क्योंकि उल्टा का कर रहे तो तीन आएगा। फिर एक और आठ का सात आना चाहिए, तो आठ सात का कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ तीन आना चाहिए, बट लिखेंगे दो, ठीक है। फिर छः में से तीन गया, तीन आना चाहिए तो तीन लिखा दो, ठीक है। क्योंकि एक बार जब निगेटिव आ जाता है तो उसका इफेक्ट दूर तक रहता है, जब तक कोई पॉजिटिव वाला ना मिल जाए। ये पॉजिटिव वाला है, ठीक है, तो आप देख रहे हो कि ये यहाँ पे ये वाला पॉजिटिव वाला है, ठीक है, बाकी निगेटिव निगेटिव था। यहाँ पे कौन पॉजिटिव था, यहाँ पे यहाँ पॉजिटिव आ पाए, इसमें कहाँ पे पॉजिटिव आ पाए, इसमें भी यहीं पर पॉजिटिव आ पाए, लेकिन इसमें क्या था ना कि इसकी वजह से कोई इफेक्ट नहीं पड़ा, सिर्फ यहाँ पर कहानी हुई। ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड था, इसमें ये भी उल्टा है, ये भी उल्टा है, ये पॉजिटिव है, तो ये पॉजिटिव आ पाए तो यहाँ पे कहानी ख़त्म हो पाई, ठीक है। इसमें देखते हैं एक बार, जैसे छः में से सात गया क्या होगा, आप कहोगे छः सात का डिफरेंस होता है एक, क्योंकि उल्टा काम कर रहे हो इसे नौ लिखा जाएगा। नौ और तीन का डिफरेंस होता है छः, छः लिखा जाता, इसका कॉम्प्लीमेंट्री चार लिखा जाता बट तीन लिखा जाएगा, क्योंकि मामला ये भी उल्टे का है। जब तक प्लस करना जाए करते रहेंगे यही काम। आठ छः पॉजिटिव का मामला आ गया, आठ से छः गया दो लिखेंगे एक, बस यहीं तक हमारा साथ था, यहीं तक करेंगे ऐसे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सबको समझ आया होगा, जिसको नहीं समझ आया है वो पूछ लेगा हमसे, ठीक है, क्लास में। लेकिन उम्मीद करता हूँ सबको समझ आया होगा। वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, समझ आया होगा, क्योंकि मैंने एक ही बात पिछले बीस पच्चीस मिनट से समझा रहा हूँ, ठीक है, तो समझ आ जानी चाहिए। अब आप कहोगे कि ये तरीका बेहतर है या जो हमने अभी इससे पहले वाले वीडियो में सीखा था वो बेहतर है, तो मैं कहूँगा बेशक पहले वाला तरीका बेहतर है। इसमें आपने ऐसे लिखा है, ऐसा कोई ज़रूरी थोड़ा हम ऐसे लिखेंगे। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे आ, ये एक एग्जांपल उठा लेते हैं कोई सा, ठीक है। देखो ये इस तरीके से थोड़े लिखा जाएगा, मान लो ऐसे लिखा है दो सौ अठहत्तर, तीन सौ नवासी, चार सौ बावन, छः सौ अठहत्तर, थोड़ा अच्छा सा लिख लेता हूँ, ठीक है। ये मान लो दो सौ अठहत्तर, तीन सौ नवासी, चार सौ बावन, छः सौ तिरपन और बस इतना करते हैं। सीरीज में होता है ना डिफरेंस निकालना पड़ता है, तो एक तरीका यहाँ पे ये कर सकता कि नौ में से आठ गया एक बचा, आठ में से सात गया एक बचा, तीन में से एक गया दो बचा एक बचा, खत्म बात हो गया, पहला डिफरेंस आ गया। मामला पॉजिटिव का था, आसान था, सब हो गया, लेकिन थोड़ा सा नंबर बदल देता हूँ, दो सौ अठहत्तर नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखो थोड़ी सी दिक्कत होगी, जैसे क्या ना कि आपको आठ से नौ घटाना है, आठ से नौ घटाना डिफरेंस एक है, तो मैं कह रहा हूँ आप लिखो ना आप नौ, यहाँ पे फायदा होगा, आप लिखो नौ, ठीक है नौ। मैं बिहाइंड सीन क्या है मैं लिख देता हूँ आपके लिए, ठीक है, ताकि आप कंसिडर कर पाओ। आठ नौ का डिफरेंस आप देखोगे, क्योंकि इससे इसको घटाना है तो डिफरेंस एक आएगा, लिखेंगे नौ। पाँच से आठ घटाना है यानी कि आना चाहिए था तीन, यानी कॉम्प्लीमेंट्री उसका सात, यानी छः लिखेंगे। तीन में से दो लिखना आना चाहिए था एक, लेकिन नहीं आएगा कुछ भी, सिक्सटी नाइन आ गया। तो ये यहाँ पे ऐसे आप कर सकते हो ये, लेकिन तब कर सकते हो जब आपको पिछले वाले तरीके पे आपने बहुत ज़्यादा काम ना किया हो और आप इसी तरीके से बहुत ज़्यादा काम कर रहे हो, तो ऐसा सोच सकते हो। चार सौ बावन आठ, मैंने कहा देखो दो आठ कितना है, आप कहोगे छः, लेकिन दो से आठ जा रहा ना तो कॉम्प्लीमेंट्री आएगा चार। पाँच में से पाँच जा रहा है जीरो, अब जीरो आ गया, जीरो का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा बोलो, दस होगा, और दस से एक कम करेंगे नौ, तो दस बनाना है ना, तो जीरो का दस हो जाएगा। चार में से तीन जाकर क्या बनता है एक, अब ये पॉजिटिव का केस आ गया, बस अब जीरो मतलब एक के बजाय जीरो आ जाएगा। सेम यहाँ पर देख लो आप, तीन से दो गया एक सही था, पाँच से पाँच गया जीरो सही था, छः से दो चार गया दो बजा। देखो जब ऐसा एक्सप्रेशन आता है तो आपके लिए बहुत आसान रहता है कि सब कुछ बड़े से छोटा ही घटाना है, कोई दिक्कत ही नहीं। तीन में से दो गया एक, पाँच में से पाँच गया जीरो, छः में से चार गया दो, हो गया खत्म कहानी। कहानी ऐसे में हो लेती है जब सीरीज में पूछा जाता है, आपसे डिफरेंस पूछा जाता है तो आप सोचते रहते हो डिफरेंस क्या है।
ठीक है, तो डिफरेंस निकालने का ये वन ऑफ द तरीका है, लेकिन अगर आप इसको नहीं अपनाते हो, जो पहला तरीका अपनाते हो तो बहुत अच्छी बात है। ये बहुत आसान कर देगा आपके काम को पहला वाला तरीका। जैसे 89 से 300 तक जाना है, 11 प्लस अट्ठावन कितना हुआ, 69, खत्म। तीन सौ अट्ठावन से चार सौ बावन जाना है, मैंने कहा ये आ जाएगा आपका नाइन्टी, नाइन्टी सिक्स, ठीक है। नाइन्टी सिक्स कैसे आया, आप ऐसा बोल सकते हो कि तीन सौ अट्ठावन से कहाँ चले, मैंने कहा अट्ठावन से आप कहाँ तक चले, चार सौ तक चले, और चार सौ तक चलने में आपको चलना पड़ा फोर्टी टू और इधर बावन, क्या ये नाइन्टी फोर आ रहा है क्या, कुछ गलत हुआ है क्या को, ये फोर्टी टू और four fifty two fifty two ninety four सही तो है, गलत किया था, नाइन्टी सिक्स नाइन्टी फोर होगा, ठीक है, ये होगा आपका नाइन्टी फोर। फिर चार सौ बावन से छः सौ तिरपन तक चलना है, तो मैंने कहा चार सौ बावन से छः सौ बावन तक चले जाओ ना, यानी दो सौ चल लो, फिर एक चल लेना, दो सौ एक हो गया, ठीक है। तो खैर उस तरीके का तो कोई तोड़ है ही नहीं, ये एक सस्ता मेथड है, ठीक है, सस्ता सरल, ज़्यादा काम का नहीं, ठीक है। तो बस इतनी सी बात है कि वो वाला मेथड ज़्यादा बेहतर था, ये वाला मेथड उतना बेहतर नहीं है, लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री की अंडरस्टैंडिंग और कॉम्प्लीमेंट्री की प्रैक्टिस के लिए आप इसको अपना सकते हो, और किसी भी हद से ख़राब भी नहीं है, लेकिन उतना बेहतर भी नहीं है, एवरेज मेथड है। कैसा है, एवरेज मेथड है ये, ठीक है। खैर आपके ट्रेडिशनल से तो बेहतर ही है, लेकिन वो बेस्ट मेथड है जो मैंने कल बताया था, जिसमें कहा था कि आपको क्या करना होगा, लोअर लिमिट से अपर लिमिट तक जाना होगा। तीन सौ बयासी से चार सौ निन्यानवे जाने की कोशिश करो, कितना होगा, तीन सौ बयासी से चार सौ बयासी चले गए, और कितना जाना पड़ा, सत्रह जाना पड़ा, तो एक सौ सत्रह खत्म, ठीक है, ऐसे करना होगा। तो SubtraCTION में इतनी सी बात थी। कल हम सीखेंगे, कल हम क्या सीखेंगे, कल हम एडिशन प्लस SubtraCTION का मिक्स फॉर्म सीखेंगे, ठीक है। और उसी में मैं आपको दोनों चीज़ें सिखाने वाला हूँ। क्या क्या, फ्रैक्शन, इंटीजर और दोनों का मिक्सचर, यानी कि जिसमें दोनों हो, फ्रैक्शन और इंटीजर हो, कैसे जोड़ते हैं, ठीक है। कल का लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होगा, लेकिन कल मैं आपको ये सिखाऊँगा, ठीक है, addition subtraction of fraction and of integer, and जब दोनों मिल जाए तब क्या करेंगे। तो एडिशन SubtraCTION आप ये इंश्योर करते चलो कि आपको जितना पिछला पढ़ाया आप उसको पक्का करते चलो, ठीक है।
तभी आगे आने वाली चीज़ें समझ आएंगी। और ये बात अभी मैं थ्योरेटिकल कह रहा हूँ, आपको प्रैक्टिकल दो तीन दिन बाद पता चल जाएगी, ठीक है। तो इसलिए पिछला वाला आप करते रहो, ठीक है। तो धन्यवाद, मिलते हैं आपको कल के वीडियो में।